हेलो दोस्तों, मैं फिर से एक बार आप सबों के सामने में फिर से एक नया वीडियो, एक नया टॉपिक लेकर के आया हूं। और आज का मेरा टॉपिक है कि vivo ने अपना Y series इस महीने लॉन्च कर दिया है, यानी कि एक नया सीरीज स्टार्ट किया है Y series, और उसी के अंतर्गत एक फ़ोन है vivo y15 जो काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी प्रचलित हो रहा है, काफ़ी लोगों के जुबां पर उसका नाम है उस फ़ोन का। तो आज हम लोग उसी फ़ोन का specification देखेंगे, डिटेल्स जानने की कोशिश करेंगे और इंडिया में कब तक मिलेगा वो भी जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों, जो मुझे नहीं जानते मैं बता दूं, मेरा नाम है sagar और आप देख रहे हैं सागर टेक YouTube channel. तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। तो सबसे पहले बता दें कि vivo y15a जो फ़ोन लॉन्च हुआ है, इसको बताया जा रहा है कि ये काफ़ी किफ़ायती smartphone है, मतलब काफ़ी सस्ता और मतलब ना सस्ता है ना महंगा है, तो किफ़ायती है, जहाँ पे आम यूज़र्स, आम लोग जो हैं वो इस फ़ोन को आसानी से ख़रीद सकते हैं। और मैं बता दूं कि ये फ़ोन अभी फिलीपींस के बाज़ार में उपलब्ध है, इंडिया में अभी तक नहीं है। मैं बताऊंगा कब तक आएगा नहीं आएगा, बट अभी ये फिलीपींस के बाज़ार में ऑलरेडी धूम मचा के रखा है ये फ़ोन। इस फ़ोन को दो कलर में लॉन्च किया गया है, जो फिलीपींस में लॉन्च किया गया उसके अनुसार मैं बता रहा हूँ। एक है मिस्टिक ग्रीन कलर और दूसरा है वेव ब्लू, यानी कि मिस्टिक ग्रीन और वेव ब्लू दो कलर में ये फ़ोन बाज़ार में अभी उपलब्ध है। अब बात कर लेते हैं vivo 15a का specification और इसके features के बारे में, जिससे ये आसान हो सके कि आपको ये फ़ोन लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो इस specification को आप अच्छी तरह से समझें। और दोस्तों एक्चुअली मैं बताना चाहता हूं कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ नीचे में सब्सक्राइब का ऑप्शन है, उस पर क्लिक करके बेल आइकन को ज़रूर दबा लें, क्योंकि इसी तरह का latest video मैं आपको देता रहता हूं और उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत आपके फ़ोन पे मिल सके, इसलिए बेल आइकन को दबाना ज़रूरी है। तो एक चीज़ होता है जो मैं हमेशा कहता हूं जब मैं खास करके फ़ोन के बारे में बात करता हूं, smartphone के बारे में बात करता हूं, कि लोगों का ना बड़ा एक क्यूरियोसिटी होता है, फ़ोन लीक हो गया है, फ़ोन का specification लीक हो गया है। लेकिन यहाँ पे ऐसी कोई बात नहीं, क्योंकि ऑलरेडी जैसा मैं आपको बता चुका हूँ कि ये फ़ोन ऑलरेडी फिलीपींस के बाज़ार में उपलब्ध है। अगर आप फिलीपींस में मेरा ये वीडियो देख रहे हैं तो आप वहाँ ख़रीद सकते हैं।
तो सबसे पहले बता दें कि इनका जो डिस्प्ले है, डिस्प्ले की बात करें जो सबसे पहले लोगों के सामने में आता है वो 6.51 IPS display आपको इसमें मिल जाएगा, जो HD में होगा। अगर बात की जाए इसके कैमरे की तो आपका जो फ्रंट है, आपका सुंदर सा चेहरा को mobile में कैद करने के लिए जो कैमरा है वो है आपका 8 मेगापिक्सल का, और जो आपका रेयर कैमरा होगा, जो पीछे वाला कैमरा होगा, वो 13 मेगापिक्सल का है और एक 2 मेगापिक्सल का कैमरा है। MediaTek Helio P35 का प्रोसेसर आपको इस फ़ोन में मिल जाएगा। इसमें आपको रैम की बात करें तो 4 GB का रैम आपको मिल जाता है, और अगर स्टोरेज की बात करें तो 64 GB का स्टोरेज भी आपको, इंटरनल स्टोरेज आपको मिल जाता है इस फ़ोन में। अगर बात करें कि इसमें कौन सा ऑपरेटिंग सिस्टम डला हुआ आपको मिलेगा तो वो होगा एंड्रॉयड 11 के बेस, 11 एंड्रॉयड का OS इसमें आपको इंस्टॉल मिलेगा। और सबसे आखिरी और सबसे इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस फ़ोन में आपके फ़ोन को ज़िंदा रखने के लिए 5000 mAh का बैटरी आपको मिलेगा, जिससे ये फ़ोन आपका जगा हुआ रहे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, और इसका एक फ़ोन और है, अगर आप लोग बोलेंगे तो मैं बाद में कहीं वीडियो बना दूंगा कि Y15a और Y15s, ये दो फ़ोन है, दोनों में कंपैरिजन अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो ज़रूर आप कमेंट कीजिए, तो कोशिश करूंगा मैं उसके ऊपर वीडियो बनाने का। तो कैसा लगा दोस्तों मेरा यह वीडियो? अगर अच्छा लगा तो ज़रूर लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा। सो thank you दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।